कि दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले कि मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं काण करने से फेमी हो गई है किमाज खाने से टाकत आती जिल्कुल नहीं आती हमारे देश का एक पहलोन है उसका नाम है सब्सक्राइब अभी थोड़े दिन कुष्टी में उसने दुनिया के सबसे ताकतवर पहलवान को पटक दिया और जिस पहलवान को पटका वो मास खाता है और ये सुशील कुमार संपूर्ण शाका आ रही है ये सुशील कुमार का भी इंटर्विव आया तीवी पे मैंने देखा उसको पूछा गया कि तुम गए थे कुष्टी लड़ने रूस में वहां तो ठंड बहुत पड़ती है तो खाना क्या खाया उसने का मेरी अम्मा से बनवा के ले गया था शाकारी खाना वो ही खाया दूद पिया और शाकारी खाना खाया और दुनिया के सबसे मजबूत पहलवान को पटक दिया है और अब सुषील कुमार विश्व चैंपियन है पूरी दुनिया में कुष्टी के पहलवान क्या होती है वेजिटरी मेंडम और दूद है दही है मक्षन है बादाम है और ऐसे बहुत बड़े-बड़े पहलवान हुए है जो एकदम शुद्ध शाकाहरी थे तो आप यह गलत फहमें निकाल दो कि मास खाने से ताकत आती है अगर मास में ताकत होती तो रूस का पहलवा मास में कोई ताकत नहीं है बलकि मास शरीर की ताकत को खतम करता है मत खाना यह मास छोड़ देना भगवान ने यह शरीर बनाया है आज चावल रोटी सबजी सलाग फल आधी-आधी खाने के लिए और मास खाने की हमें क्या ज़रूरत है जब हमारे पास खाने पीने के लिए इतना कुछ है दुनिया के ऐसे कई देश है जहां दाल पैदा नहीं होती जहां सबजियां पैदा नहीं होती जहां अन पैदा नहीं होता वहां के लोग मास खाएं तो समझ में आता है भारत में तो सब तरह का अन पैदा होता है सब तरह की डाल पैदा होती है सब तरह की सबजियां है और सब तरह का हमारे पास हर चीज भगवान में दे रखी है मास खाने की ज़रूरत नहीं और कई गाउं के लोगों को ये भी गलत फहिमी हो गई है अंडा खाने से ताकत आती है अंडे से जादा ताकत चने में जो लोग रोज अंडा खाते हैं न वो छोड़ दें कुछ फाइदा नहीं है उसमें बलकि अंडा और जादा बीमार करता है क्योंकि अंडा जिस मुर्गी से आया अगर वो मुर्गी में थोड़ी भी तकलीफ है तो आपको तो बड़ी तकलीफ होने वाले तो आप बोलेंगे फिर क्या खाएं चना खाओ मुंपली खाओ गुड़ खाओ मुं की दाल खाओ उड़की दाल खाओ चने की दाल खाओ लौकी की सबजी खाओ ये सब ताक है किसी में निया के बड़े-बड़े खिलाडियों को मैं देखा मजबूती से खेली मैं ने अपनी जिन्रगा और रिश बैकर को में देखा जो इतनी बाल मारता है कि गाजधानी से भी ज़्यादा स्पीट से बाल जब वो service करता Boris Baker और मैंने देखा वो हर समय केला खाता रहता है अपने थेले में से निकाले लॉन पहनिस का जितनी देर match चलता है और match में थोड़ी देर के लिए break होता है Boris Baker केला खाता रहता वो केले में ताकत है अंडे में नहीं है तो अंडा छोड़के केला खाओ, मुंफली खाओ, गुड़ खाओ, चना खाओ, अपने देश में बहुत कुछ भगवान ने दे रखा है तो आप शुद्ध खाना खाओ, ये मास खाना बंद करके शाकाहरी अच्छा खाना खाते रहो खाने का तरीका मैंने बताया कि खाने के गटे बाद पानी पीना, पानी गूट-गूट पीना और एक नियम है कि सबेरे सो कर उठो तो सबसे पहले पानी पीओ जैसे ही आपकी आँठ उखले और नीद खतं हुई, तुरंग पानी पीलो सुबह पानी पीओ उठते तो फाइदा सबसे बड़ा यह होता है कि पानी पीओ उठते ही फिर उसके बाद आप टॉइलेट जाओगे तो पेट आपका एक्दम साफ होगा हमारे बाहर के देशों के खिलाडियों के बारे में से एक के बारे में जानकरी मुझे है बहुत पक्की और गहरी बॉरिस बेकर नाम का एक टैनिस प्लेयर वो बहुत सारे यूरोप के और अमेरिकन कमपनियों के विग्यापन करता रहा हेल्थ टॉनिक के एक बार बोरिस बेकर को पूछा गया कि आपकी जो सर्विस करते हो टैनिस में आप जानते हैं बॉल को रैकेट से मारना है तो बहुत तेज स्पीड से जाती है तो उसकी स्पीड कितनी है तो उसने का 135 किलो मीटर घंटे की स्पीड है माने भारत में राजदानी जिस गती से जाती है उस गती से बॉरिस बेकर बॉल मारता है टैनिस के रैकेट से तो पूछा गया कि ये ताकत कहां से आई है तो उसने का केले में से आई है बॉरिस बेकर ने ऐसा जवाब दिया कि केले में से आई है तो जो पूछने वाला पत्रकार था उसने का क्या बोला है उसने का केले में से आई है मैं बच्पन से केला खाता हूँ और बोरिस वेकर ने बताया कि जब भी टैनिस का मैच में खेलने के लिए जाता हूँ तो ढेर सारे केले भरके मेरे बैग में रखके लेके जाता हूँ मैच जब चलता है टैनिस का तो आप जानते हैं कोट चेंज होता है हमेशा एक बार इस कोट से खेलेंगे दूसरी बार तो वो कहता है जो कोट चेंज करने का समय उतने में दो केले खा लेता हूँ फिर खेलता हूँ फिर दो केले खा लेता हूँ फिर दो केले खा लेता हूँ उन्होंने का ये ताकत तो केले मैंसे आई है, तो फिर उसको कागया कि फिर वो विग्यापन जो करते हो आप हेल्थ टॉनिक्स का, उसने का वो तो पैसे के लिए करता हूं, खाने के लिए थोड़ी करता हूं. खाता तो केला उन्हारा, केला? तो बॉरिस बेकर जैसा मजबूर टेनिस खिलाडी जिसकी स्पीड के बारे में सारी दुनिया की विश्शचे के कहते हैं कि उसके आगे की स्पीड अभी तो कोई दे नहीं पाया बॉल में वो कहता है कि मैं केला खाके ताकत लाया हूँ तो आपके पास आने वाले मरीज को ये कहानिया सुनाईए बॉरिस बेकर की कहानी सुनाईए ये सब क्रिकेट खिलाडियों के बारे में बताईए कि ये अपनी जिन्दगी में साधरन चीज़ें खाकर असाधरन बने है मैं आप से कहां से शुरू करें इसको तो एक सरल संकेत करना चाहता हूँ हमारे भारत के देश में जो फालतू गहर जरूरी दवाएं बिक रही हैं उनमें बहुत बड़ी मात्रा है हेल्थ टॉनिकों की उनके कुछ ब्रेंड नेम है जैसे बूस्ट है हॉरलिक्स है प्रोटीनेक्स है बॉर्ण बिटा है मॉल्टोवा है फूड सप्लिमेंट्स के रूप में आप उनकी अलग-लग ब्रेंड नेम जानते हैं यहीं से शुरूआत करिए क्योंकि इन में से किसी की भी गरज और जरूरत हमारे देश के नागरिकों को नहीं है आप पूछेंगे क्यों जी बूस्ट में जो कुछ है प्रोटीनेक्स में जो कुछ है बॉर्ण बिटा में जो कुछ है मॉल्टोवा में जो कुछ है वो पता है तीन सो रुपई किलो का है धाई सो रुपई किलो का है दो सो असी रुपई किलो का है साड़े तीन सो रुपई किलो का है, चार सो रुपई किलो का, अब चार सो रुपई किलो का, साड़े तीन सो रुपई किलो का, किसी को हेल्थ टॉनिक या फूड सप्लिमेंट आप खिलवा रहे हैं, या लिख रहे हैं, उससे अच्छा ये है कि उसको कह दीजे, मुंगफली खालो, मुंगफली के साथ थोड़ा कुछ मकई खालो, कुछ जौ ले लो, कुछ चना खालो, गुड ले लो थोड़ा सा, तो गुड मुंगफली खालो, गुड चना खालो, गुड जौ का सत्तू खालो, चना गुड मुंगफली तीनों मिलाके खालो, यह आसानी से उपलब्द बड़ी कीमत नहीं है इनकी, बहुत सस्ती कीमत में ये सब चीज है, और अगर किसी की हैसियत है, कि वो 400 रुपई किलो का हेल्थ ट्रॉनिक खा सकता है, तो उसको कह दो 400 रुपई किलो का बादाम ही खा लो, काजू खा लो, काजू नहीं है तो बादाम, मुनक्का, को खतम करने वाले गाजर ले लो, अमरूद में जितना आईरन है, आप जानते हो, अतना सेब में भी नहीं है, केला है, अमरूद है, भारत में तो ऐसी व्यवस्ता है, कि जो फल जितना सस्ता, उतना ही ज़्यादा भरपूर विटैमिन से, और उतना ही ज़्यादा वो पोश उसके दिमाग में भूत्सवार है कि बूस्ट से ही उसके बेटे को ताकत आने वाली है। वो रोज विग्यापन देखता है टीवी पर। सचिन तैन्दुल्कर की शक्ती बूस्ट। राहुल द्रवड की शक्ती बूस्ट। तो किसी और वीरेंदर सहवाग की शक्ती बूस्ट, धोनी की शक्ती बूस्ट, तो वो रोज देख रहा है टीवी पे, क्योंकि क्रिकट मैच चल रहा है, तो ये विग्यापन सबसे ज़्याद आ रहा है, तो उसके दिमाग में बैठा हुआ है, कि बेटे को तेंदुलकर ही बन काड़ी ने, ये सब जो पैदा हुए, वो किसान परिवार में हुए और गरीब थे, और ये साधरन चीजें खाके ही ताकतवर बूस्ट, दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें, फिल लाइक, कमेंट और शेयर करें, और हां, हमारा Android एप डाउनलोड करना ना गूले.